राजस्थान के देवली में हम हैं और यहां हमें एक बहुती शांदार चीज़ देखने को मिल रही है यह तिल है यह तिल का तेल है और इन्हों ने अभी मुझे गुण खिलाया है सुबह सुबह का यह मेरी साइकल है मैं साइकल यात्रा कर रहा हूं दिल्ली से बंबई और यहां तिल का तेल निकाल रहे हैं और इन्हों ने यह कोलू लगाया है लकड़ी का और बैल की जगे मोटर साइकल को लगाया है नमस्ते भाई साब क्या नाम है आपका बीरालाल आप इसी गाउं के रहने वाले बीलवारा के हैं और यह कितने साल से आपने शुरू किया कितने साल पहले गाउं में चलाते थे और बैल से निकालते थे अभी आपने मोटर साइकल लगा दी इसमें बैल की जाएं तो यह आप साल में कितने महीने तेल का यह काम करते हैं ठंठंड में और आपका यहां से बिग जाता है कि यहीं से बिग जाता है क्या भाव तिल का तिल दे रहे हैं चार सो रुपए किलो है और सामने निकाल के देते हैं वाह जी अब यह अपने आप चलती रहेगी कर दो में डिल करते हैं क्या जाब धिल के अखने जा बाव तिल का अपने जावफ कि रहें और साव्पए क्या जा वफ आप खिल कोपा चाह यहां सा बावफ किस था रहा हैं तो ये देवली कस्वा है और सुबह सुबह पाँच बज़े हम दूनी से निकले हैं और देवली वो जगे है जहाँ जैप्रकाश नरायान और अन्य समाजबादी नेताओं को सन 41 में यहाँ एक अस्थाई जेल कैम्प में रखा गया था और यहां जैप्रकाश नरायान और उनके साथियों ने एक महीने का उप्वास किया था और यह मांगी थी कि जिन जिन राज्यों के राजनेतिक बंदियों को यहां रखा गया उन सब को उनके राज्यों में वापस भेजा जाए और उसके बाद जैप्रकाश नरायन को हजारी बाग जेल भेजा गया बाकी लोगों को उनके राज्यों में भेजा गया और फिर हजारी बाग जेल से जेल तोड़कर प्रकाश नरायन और उनको साथ ही फरार हुए थी वो फिर इतिहास है तो यह देवली वो जगह है आज हम कोशिश करेंगे उस जगह को भी देखने की जहां प्रकाश नरायन को रखा गया था वहां भी CISF का कैम्प है असा मुझे बताया गया है आज मैं उसे देख